ओम शांति ओम शांति ओम शांति। पंद्रह फरवरी 2022 प्रातः मुरली, ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज वरदाता विधाता शिव भगवान ने मास्टर वरदाता, मास्टर विधाता बच्चों से कहा, मीठे बच्चे, आत्मा रूपी दीपक में योग रूपी घृत डालो तो आत्मा शक्तिशाली हो जाएगी। प्रश्न है, आत्मा रूपी बैटरी में पावर भरने का आधार क्या है? उत्तर है, आत्मा रूपी बैटरी में पावर भरने के लिए बुद्धि योग का बल चाहिए। बुद्धि योग माना बुद्धि से याद करते रहना, मन उस परमात्मा में लगा रहना, है ना, जुड़े रहना उससे। योग माना होता है जोड़। जब हम उससे माइनस हुए, वहाँ से हमारी कनेक्टिविटी हटी, यथार्थ से हम जब अयथार्थ की ओर आए तो हम दुखी हुए। अब बैटरी भरने का एक ही साधन है कि बुद्धि योग का बल चाहिए पावर भरने के लिए, आत्मा रूपी बैटरी को फुल चार्ज करने के लिए। हम्म, तो बुद्धि योग का बल चाहिए। जब बुद्धि योग बल से सर्वशक्तिमान बाप को याद करेंगे तब बैटरी भरेगी। जब तक बैटरी में पावर नहीं तब तक ज्ञान की धारणा भी नहीं हो सकती है। आत्मा में कंप्लीट रोशनी आने में टाइम लगता है। याद करते करते फुल रोशनी आ जाती है। गीत है रात की राही थक मत जाना। ओम शांति। बच्चों ने गीत का अर्थ तो सुना है कि तुम बच्चे अब दिन में जाने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हो। नई दुनिया में तो रोशनी ही रोशनी है, पुरानी दुनिया में अंधियारा ही अंधियारा है। यह है ब्रह्मा की घोर अंधियारी रात। तुम अभी दिन में जा रहे हो। बाप बच्चों को कहते हैं, यह बुद्धि का योग लगाते लगाते थक नहीं जाना। जितना तुम योग लगाते हो उतना सोझरा होता है। जितना परमात्मा की याद में रहेंगे उतने ही हमारे पाप विकर्म विनाश होंगे। हम में उन परमात्मा के जो आ, कहना चाहिए गुण हैं वो हमारे में भी आना शुरू हो जाते हैं। बाप समान बनने की जो हमारे आत्मा की ताकत है वो बढ़ने लग जाती है।
जितना याद करेंगे उतना ही हम उजाले की ओर जाएँगे, सवेरे की ओर जाएँगे। सोच रहा होता है। आत्मा रूपी दीपक की ज्योत जो उझाई हुई है वह आती जाती है। उस बिजली में तो कट से करंट फट से फैल जाती है, है ना। जैसे ही बिजली का तार में थोड़ा सा कट लगा तो फट से करंट आ जाती है, परंतु आत्मा में कंप्लीट रोशनी आने में टाइम लगता है, अंत तक फुल आ जाएगी। योग लगाते रहना है। मोटर की बैटरी भी सारी रात भरती रहती है, वैसे यह भी मोटर है जो कल्प पहले संगम युग पर ही फुल चार्ज हुई थी, अब ड्रामा में आते आते कलयुग तक बिल्कुल ही खत्म तो नहीं होती, लेकिन एकदम कमती हो जाती है, है ना। तो इसलिए फुल करने के लिए योग लगाते रहना है। अब वैसे यह भी मोटर ही है, आत्मा रूपी मोटर जो एकदम अवगुणों से भरपूर है, विकारों से भरपूर हो गई है, तो अब इनसे अब घृत खत्म हो गया है। कौन सा घृत? ज्ञान रूपी घृत है ना। तो उस ज्ञान रूपी घृत को वापस याद से ही हमें देखते जाना है, चेक करते जाना है कि झिलमिल तो नहीं हो रही है, एक सार जल रही है कि नहीं जल रही है, है ना। तो उस याद जैसे ही कम हुई तो वो ऐसे होने लग जाती है, है ना। माया रूपी हवा के झोंके से वो ऐसे ऐसे डिग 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 करने लग जाती है। तो यह चेक एंड चेंज होते रहना है। तो इसी तरह आ, इसमें अब घृत खत्म हो गया है अथवा पावर कम हो गई है। बाबा को तो पावरफुल सर्वशक्तिमान कहा जाता है ना। इस बैटरी में सिवाय बुद्धि योग बल के पावर आ नहीं सकती। सर्वशक्तिमान बाप से ही योग लगाने से सारी बैटरी भरती है, ना कि आधार मूर्त से योग लगाने से। हम्म, तो बैटरी भरने के सिवाय नॉलेज की भी धारण नहीं हो सकती। बैटरी भरने के सिवाय बाबा कहते नॉलेज भी धारण नहीं हो सकती। घड़ी घड़ी बाप को याद करते हैं, कहते हैं मुझे याद करो और वर्षा ले लो। बाबा हमें यही समझाते हैं। बाबा ने सिर्फ बीज मंत्र दिया ही है, मन मना भव मामेकम याद करो। तो मन मना भव कितनी सहज बात है। मनुष्य तो राम राम का जाप करते हैं और चाहते हैं राम राज्य हो, लेकिन पता ही नहीं है कौन से राम को याद करना है। राम राम का जप तो करते हैं, लेकिन अब परमात्मा कहते हैं कि अब अजप जाप है ना, जो जपे जाप माना अंदर से, बाहर से सिर्फ राम राम कहने से कुछ नहीं होता है ना। जब तक आप अंतर्मन को एकदम स्वच्छ, स्वस्थ और एकदम पवित्र ना बना लें, है ना? तो राम राम कहने का अर्थ ही होता है कि आप अवगुण से भरे हुए हैं तो अब उन अवगुणों को ख़त्म करना है और उसे कैसे ख़त्म करना है, वह स्वयं परमात्मा अवतरण होकर ब्रह्मा मुख द्वारा हमें रास्ता दिखाते हैं। सच्ची दुनिया का, सच्चे जीवन का सत्य कथा सुनाकर हाँ अमरनाथ, अमर कथा सुनाकर अमरपुरी का मालिक बनाते हैं। वो तो बनते नहीं हैं। हम्म, तो कितनी सहज बात है। इस तरह राम राम कहते राम राज्य चाहते हो, परंतु ऐसे राम राम जपने से राम राज्य थोड़े ही होगा। ऐसा राम राम तो जन्म जन्मांतर बहुत करते आए। गंगा के कंठे पर बैठकर यह तो कोई को पता ही नहीं। तो राम राज्य किसको कहा जाता है? जरूर राम ही राम राज्य बनाएँगे। उन्हों की बुद्धि में सीता राम वाला राज्य आ गया है। अब उस राम राज्य में तो राम को ही आराम नहीं था, हुँ? तो राम राजा की ही स्त्री चोरी हो गई है, तो प्रजा का क्या हाल होगा? हैं? कई कई कहते भी हैं, ऐसा कैसा भगवान में ताकत थी कि अपनी स्त्री को ही किसी के कहने पर उस पर ब्लेम लगा करके और उसको भेज दिया बन के लिए और चोरी हो गई, ऐसा कैसा भगवान? तो बाबा कहते हैं उनकी तो स्त्री ही चोरी हो गई तो प्रजा का क्या हाल होगा। यहाँ भी राजाओं की स्त्री कभी थोड़े ही चोरी होती है, यह लोग फिर राम सीता के लिए कह देते। यह बड़ी समझने की बातें हैं। वास्तव में राम तो परमपिता परमात्मा को कहा जाता है। गाते भी हैं तुम मात पिता, अब मात पिता कौन सा जिसके लिए यह गाते हैं? एक तो है लौकिक मात पिता, शरीर रूपी पिता, शरीर के माफिक दिखने वाला, एक आत्मा का पिता जो आत्मा जैसे ही ना दिखाई देने वाली शक्ति, महाशक्ति, सर्वशक्तिमान है ना, तो सदगति दाता जो परमात्मा है, आत्माओं का पिता अशरीरी, तो उनकी तो यह महिमा नहीं करेंगे, है ना। लौकिक माता पिता की तो महिमा नहीं करेंगे, जरूर दूसरा कोई परम पिता है तो जरूर माता भी होनी चाहिए। तो गायन है पारलौकिक माता पिता का, ना कि लौकिक माता पिता का। तो पूछते हैं हु इज़ क्रिएटर, तो झट कहेंगे गॉड फादर, तो सिद्ध होता है ना माता पिता हैं। इस समय ही दो माता पिता होते हैं, सतयुग में सिर्फ एक ही माता पिता होते हैं। पारलौकिक माता पिता को कोई भी याद नहीं करता है, क्योंकि वहाँ सुख में कोई सिमरन नहीं करता। लौकिक माता पिता होते भी यहाँ गाते हैं तुम माता पिता।
इस समय हम बच्चों को बाप द्वारा सुख घनेरे मिल जाते हैं, फिर एक माता पिता हो जाता है। पारलौकिक माता पिता द्वारा सतयुग के प्रारब्ध में सुख घनेरे मिलते हैं, उस माता पिता का ही गायन है। फिर भी ऐसे बाप को बच्चे याद करना भूल जाते हैं। तुम बच्चे को तो सबको बाप का परिचय देना है, असली पिता का, असली खुद का ही पहचान देनी है कि हम कहाँ के रहने वाले हैं, मैं कौन, मेरा कौन, और हम आते कहाँ से हैं इस संसार में पाठ बजाने, है ना। तो यह सब सबको यह बात बतानी है, परिचय देना है कि बाबा आया है। हमेशा शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा कहते हैं, प्रजापिता का तो नाम बाला है। शिव बाबा, ब्रह्मा बाबा, लौकिक बाबा, वह पारलौकिक परम पिता, वह फिर माता पिता कैसे बनते हैं? यह बड़ी गुहा बातें हैं। कोई भी आते हैं पहले यह पूछो कि परम पिता परमात्मा आपका क्या लगता है, प्रजापिता आपका क्या लगता है। जब अम्बा भी गुप्त तो यह ब्रह्मा भी गुप्त, यह ब्रह्मा ही बड़ी माँ है, ब्रह्मा। लौकिक बाप का तो नाम रूप देश काल सब जानते हैं। अब तुम उनको पारलौकिक मात पिता का नाम रूप देश काल ऑक्यूपेशन बताओ। मम्मा की भी यह बड़ी मम्मा मम, बड़ी मम्मा द्वारा बच्चों को अडॉप्ट करते हैं तो माता पिता कंबाइंड हो जाते हैं। इनको माता पिता अथवा बाप दादा भी कहते हैं। दादे का वर्षा मिलता है बाप के द्वारा, है ना, तो बाप दादा भी कहते हैं। किसको समझाने की बड़ी युक्तियां चाहिए, बड़े बोर्ड पर लिखना चाहिए। निराकार परम पिता परमात्मा को सब याद भी करते हैं, परंतु यह नहीं जानते तो वह माता पिता कैसे हैं। इतनी भी मनुष्यों की बुद्धि नहीं चलती, क्योंकि बातें हैं बहुत विचित्र, जो बाप ही आकर सुनाते हैं। आत्मा कहती है ओ परम पिता परमात्मा, वह भी है आत्मा परंतु सुप्रीम है। हम सोल हैं, वो सुप्रीम सोल है। तो सुप्रीम माना परम, एवर प्योर, है ना, जन्म मरण से न्यारा, कर्म गति में नहीं आता, कर्म विकर्म में नहीं आता, गति दुर्गति में नहीं आता, निराकार शिव परमात्मा वह भी है आत्मा, है ना। तो वह आम, परमात्मा है, वह परम धाम में रहने वाला है। वह खुद तो जन्म मरण में नहीं आते, आकर के हम बच्चों को पतित जन्म मरण से छुड़ाते हैं, पतित दुनिया से छुड़ाते हैं, पावन जन्म मरण से नहीं छुड़ाते हैं। पावन होने के समय छुड़ाने की कोई बात ही नहीं, तो पावन जन्म मरण से नहीं छुड़ाते हैं, पतित आत्मा को ही पावन आत्मा बनाते हैं, इसलिए उनको पतित पावन कहा जाता है। मनुष्य तो राम सीता का भी अर्थ नहीं समझते। वास्तव में सब भक्तियां सीताएं हैं, आत्माएं सीताएं हैं, याद करती हैं एक साजन अर्थात परमात्मा को। बाप कहते हैं बच्चे, इस समय सारी दुनिया में रावण राज्य है, सिर्फ लंका में नहीं, रावण को जलाते भी यहाँ हैं, लंका हिंदुस्तान में नहीं, वह तो बौद्धियों का अलग खंड है। तो इस समय सारी दुनिया रावण के बंधन में है, सारी दुनिया में रावण का राज्य है। आधा कल्प है राम राज्य, आधा कल्प है रावण राज्य। इस तरह राम राज्य और रावण राज्य आधा आधा होता, आधा कल्प दिन आधा कल्प रात, अर्थात आधा कल्प सुख और आधा कल्प दुख। यह सब बातें बुद्धि में रहने की हैं। इस समय तुम रावण पर विजय पा रहे हो, जो पूरी विजय पाएंगे वही मालिक बनेंगे। सतयुग आदि में लक्ष्मी नारायण का राज्य था, उन्हों का, उन्होंने यह स्वर्ग की प्रारब्ध कहाँ से और कैसे पाई? सतयुग में मनुष्य बहुत थोड़े होंगे, लाखों की अंदाज में होंगे। जमुना के कंठे पर राजधानी होगी, वहाँ कोई विकार होता ही नहीं, सभी निर्विकारी होते हैं, और जहाँ विकार होता वहाँ कोई निर्विकारी होता नहीं। कहा ही जाता है संपूर्ण निर्विकारी। बच्चे भी योग बल से ही पैदा होते हैं, वहाँ रोना पीटना कुछ नहीं होता। परंतु पहले यह बातें नहीं निकालनी है। पहली बात ही यह उठाओ कि निराकार परम पिता परमात्मा और हम आत्माएं भी परलोक से आते हैं, और फिर यह हम ये दिखने वाला अव्यक्त आत्मा इस व्यक्त शरीर को धारण कर पाठ बजाती है। अदरवाइज हम सब आत्माएं रूपी भाई भाई आपस में एक परमात्मा की संतान है। और इतने सारे मनुष्य आत्माएं करोड़ों तन लेते हैं तो कहीं ना कहीं तो रहते होंगे, है ना। आत्मा शरीर छोड़ती है, कहीं तो रहती होगी, कहीं तो जाती होगी, लेकिन वह जब तक जा ना सके, जब तक कि यह ड्रामा पूरा नहीं हो जाता है, कल्प के बाद ही सब आत्माओं का जाना शुरू होता है और आत्मा जैसी आई वैसे ही जाती हैं, है ना, अपने हिसाब किताब पूरा चुकतू करके। तो इस तरह से यह बात उठाओ कि निराकार परमात्मा, परमपिता परमात्मा और हम आत्माएँ भी परलोक से आते हैं। तो तुम्हारा पारलौकिक परमपिता से क्या संबंध है? नंबर वन बात यह है, यह है, है ना? तो पहले यह बाप का संबंध निकालो तो माँ का और बरसे का संबंध निकलेगा। एक अल्फ को भूलने से ही सब कुछ भूले हैं, है ना? उस बाबा को, परमात्मा को भूलने से ही सब कुछ भूले हैं। यह भी भूल भुलैया का खेल है जो ड्रामा में नोंद है। रावण ने पहले पहले अल्फ से ही भुलाया है, है ना? सबसे पहले अपने बाप को ही भूला, भुलाने में मदद की है किसने? रावण ने। और जब से हम बाप को भूले तब से ही हम जो है संस्कारों को भूल गए, अपने खुद के सद्गुणों को भूल गए, अपने दुनिया को भूल गए। <coughs> सॉरी। फिर वापस अल्फ की मदद से हम रावण पर जीत पाते हैं। समझाने की पॉइंट तो बहुत है। प्रदर्शनी में मुख्य बात अल्फ की समझानी है। अल्फ के बाद ही बे ते आता है, बेपरवाह बादशाह, है ना? अल्फ को नहीं समझा तो कुछ नहीं समझेंगे। कितना भी भल माथा मारो, परम पिता है तो पिता से वर्षा मिलता है। बाबा का वर्षा मिला तो वर्षे के हकदार बन ही जाते हैं। त्रिमूर्ति पर समझाना कितना सहज है। ऊपर में बाप खड़ा है, नीचे लक्ष्मी नारायण वर्षा, यह विष्णु खड़ा है। बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो यह वर्षा पाएँगे। बच्चे कहते हैं बाबा आप तो निराकार हो, आप कैसे वर्षा देंगे? बच्चे मैं इन ब्रह्मा द्वारा देता हूँ, जो आए उनको इस बात पर ही समझाओ। मूल बात ही त्रिमूर्ति की है। त्रिमूर्ति ब्रह्मा का तो कोई अर्थ ही नहीं समझाना है। यह निराकार शिव बाबा, उनको ही ज्ञान का सागर कहा जाता है। फिर यह वर्षा है। अब बाप तो है निराकार, फिर इन लक्ष्मी नारायण को वर्षा कैसे मिला, कहाँ से आया? यह तुम यहाँ अपने को विष्णु कुमार नहीं कहलाते हो, तुम तो हो ही वीके। ब्रह्मपुरी मनुष्यों की ही कही जाती है, जहाँ खास ब्राह्मण रचते हैं। सिंध में भी ब्रह्मपुरी ब्रह्मापुरी थी। यह किसने समझाया? शिव बाबा ने। हमेशा बाप दादा का माइंड कहना है, कभी बाबा कभी दादा बोलेंगे, दोनों आत्माओं का मुख तो एक ही है ना, है ना? तो जब जिसको चाहे वह यूज करेंगे, बंधन थोड़े ही है। तो पहले है यह बात कि ज्ञान सागर गीता का भगवान बाप है। वह कहते हैं यह ब्रह्मा विष्णु शंकर तो सूक्ष्म वातन वासी हैं, देवताएँ। यह ब्रह्मा तो मनुष्य है, जब संपूर्ण बनेंगे तो देवता कहलाएँगे, अभी नहीं।
यह तपस्या कर फिर देवता बनते हैं। इन ब्रह्म कुमार कुमारियों को भगवान सिखलाते हैं ब्रह्मा द्वारा। चित्रों पर अच्छी रीति समझाना है। समझानी बहुत सहज है। यह शिव बाबा, यह वर्षा, यह शिव तो निराकार है, इसलिए ब्रह्मा द्वारा देते हैं। उनको कर्मेंद्रियाँ चाहिए, रथ चाहिए और जीव चाहिए, तब तो आत्मा ज्ञान दे। हम्म, तो परमात्मा इनके द्वारा देते, ब्रह्मा द्वारा स्वर्ग की स्थापना। जरूर अभी ही राजयोग सीखते हैं यह बनने के लिए। यह शिवपुरी, यह विष्णुपुरी है। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लाधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, सबका साथी सबका सहारा। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला बाबा ने कहा, अल्फ की याद से रावण माया पर जीत पानी है, सबको अल्फ का परिचय देना है। परमात्मा का, बाबा का, शिव निराकार परमात्मा का, हम सब के बाप का परिचय देना है। <clears throat> दूसरा, याद की यात्रा में थकना नहीं है। अपनी बैटरी को चार्ज करने के लिए सर्वशक्तिमान बाप को याद करना है, बुद्धि योग उससे लगाए रखना है। वरदान है एक बाप की याद द्वारा एक स्थिति का अनुभव करने वाले सार स्वरूप भव। एक स्थिति में रहने की सहज विधि है। एक की याद, एक बाबा दूसरा ना कोई। जैसे बीज में सब कुछ समाया हुआ होता है, ऐसे बाप भी बीज है जिसमें सर्व संबंधों का, सर्व प्राप्तियों का सार समाया हुआ है। एक बाप को याद करना अर्थात सार स्वरूप बनना। तो एक बाप दूसरा ना कोई, यह एक की याद एक स्थिति बनाती है। यह एक की याद जो एक सुखदादा बाप की याद में रहते हैं, उनके पास दुख की लहर कभी आ नहीं सकती। उन्हें स्वप्न भी सुख के, खुशी के, सेवा के और मिलन मनाने के आते हैं। आज का स्लोगन है, श्रेष्ठ आशाओं का दीपक जगाने वाले ही सच्चे कुल दीपक हैं। श्रेष्ठ आशाओं का दीपक जगाने वाले ही सच्चे कुल दीपक हैं। मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य, परमात्मा द्वारा फर्स्ट लॉटरी क्यों ना विन करें, हम्म, जीतना है ना। तो देखो, बहुत मनुष्य ऐसे समझते हैं थोड़ा सा भी पुरुषार्थ करने से हम बैकुंठ में तो आ जाएंगे ना, परंतु उन्हों को यह सोचना चाहिए कि परमात्मा बाप आया है तो कंप्लीट वर्षा लेने के लिए तो स्टूडेंट का काम है संपूर्ण पुरुषार्थ कर स्कॉलरशिप लेना। स्कॉलरशिप हर किसी को नहीं मिलती ना, फ़र्स्ट नंबर पे सब आ सकते हैं, लेकिन स्कॉलरशिप तो कम, बहुत कम लोगों को मिलता है है ना? तो पहला नंबर लॉटरी क्यों ना विन करें? वह है विजयमाला में पिरोया जाना। बाकी दो लड्डू पकड़कर बैठे हैं, यहाँ का भी हद का सुख लूँ और वहाँ का भी, हाँ वहाँ भी बैकुंठ में कुछ ना कुछ सुख ले। ऐसे विचारवान को मध्यम और कनिष्ठ पुरुषार्थी कहेंगे, ना कि सर्वोत्तम पुरुषार्थी। जब बाप देने में आनाकानी नहीं करता तो लेने वाले क्यों कतराते हो? तब गुरु नानक ने कहा, परमात्मा तो दाता है, समर्थ है, मगर आत्माओं को लेने की भी ताकत नहीं। हाँ, देंदा दे लेंदा थक पाए। देने वाला देता है लेकिन लेने वाला थक जाता है। आपके दिल में आता होगा, हम क्यों ना चाहेंगे कि हम भी यह पद पाएँ, परंतु देखो बाबा कितनी मेहनत करता है, फिर भी माया विघ्न कितना डालती है। क्यों? अब माया का राज्य समाप्त होने वाला है, अब माया ने सारा सार निकाल दिया है, तभी परमात्मा आते हैं, जिसमें सब रस समाया हुआ है, जिससे सभी संबंध की रसना मिलती है। तभी त्वमेव माताश्च पिता आदि आदि यह महिमा उस परमात्मा की है। तो बलिहारी इसी समय की है जो ऐसा संबंध हुआ है। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति।